नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 6 मई 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ऋतु वसंत है, महीना वैशाख का है, शुक्ल पक्ष की पांचवी तिथि है, नक्षत्र आद्रा है, योग धृति है, दिन का जो करण है वो बाल है और जो रात का करण है वह कौलव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा सुबह सात बजकर उनतीस मिनट से लेकर नौ बजकर सात मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजे से लेकर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर चालीस मिनट से लेकर पाँच बजकर अठारह मिनट तक और यमगंड काल सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट से लेकर सात बजकर उनतीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा मिथुन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि और हर्षल के साथ लाभ योग करने जा रहा है। मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन बुध और शुक्र का लाभ योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके व्यय भाव का जो शुक्र है वह लाभ योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो काफी अच्छे तरीके से पूरे होते हुए नजर आएंगे। आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ भी आप आज आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। उनसे आपको कुछ अच्छी मदद मिल सकती है, कुछ अच्छी सलाह भी मिल सकती है। आज आपका जो मूड होगा वो भी काफी अच्छा देखा जाएगा। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है या फिर उनकी जो भी इच्छाएं हैं वो आप आज पूरी कर पाओगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। रिलेशनशिप के मामले में भी जो बातें हैं वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। पिछले कई दिनों से रिलेशनशिप और पैसे के मामले में जो प्रॉब्लम है वो आज के दिन कई स्तर पर अगर देखा जाए तो उसमें सुधार देखा जाएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा बुध और शुक्र का लाभ योग भी होने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। पिछले कई दिनों से आपके कार्य क्षेत्र के बारे में कई सारे जो प्रश्न चिन्ह थे वो आपके मन में थे, जिसके आपको उत्तर नहीं मिल रहे थे। आप हर एक प्रकार से सोच विचार में उसमें डूबे थे। तो आज का जो दिन है काफी अलग साबित होगा। कई प्रश्नों के उत्तर आपको आज के दिन मिल सकते हैं। हालांकि आज जो भी काम करोगे उसमें सफलता आपको मिलती हुई नजर आएगी। उसी प्रकार आज के दिन आपके कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफी अच्छी बन रही है। आज के दिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी जो हारमोनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। जो स्ट्रेस, जो टेंशन आपको आ, आपके मन में थी पिछले कई दिनों से, उससे आज के दिन छुटकारा आपको मिल सकता है या फिर उसके संदर्भ में कुछ सॉल्यूशन आज के दिन आपको मिल सकते हैं। तो कई मायनों में देखा जाए तो जो भी मानसिक तौर पर जो स्ट्रेस या फिर टेंशन आप पर बना हुआ था वो आज के दिन काफी मायनों में कम होता हुआ नजर आएगा, जो कि आपके लिए काफी महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी बात होगी। आपके लिए काफी जो दिन है वो शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनके साथ भी आपकी जो आप आप दोनों में जो रिलेशनशिप है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। कुल मिला के आपका जो आज का दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ आपके दशम भाव का जो शुक्र है वह लाभ योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छे विचार आज के दिन आपके मन में आ सकते हैं, जो कि भविष्य में जाके आपके लिए काफी ज्यादा शुभ फलदायी साबित होंगे। उसी प्रकार आज के दिन जो भी काम करोगे उसमें काफी अच्छी सफलता आपको मिलती हुई नजर आएगी। आज के दिन आपके जो मन में जो भी विचार है उससे बहुत तौर पर अगर देखा जाए तो उस निजात पा सकते हो। आने वाले दो से तीन दिनों में आपका कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, खास करके आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। तो उस नज़र से देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ आपके भाग्य भाव का जो शुक्र है वह लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आज के दिन आपको कुछ लाभ तो नहीं मिलेंगे, लेकिन आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उनके साथ कई मामलों में कई दिनों से जो भी खींचातानी चल रही थी वो आज के दिन कई मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे, जिसकी वजह से जो मनस शांति जिसे हम कहते हैं वो आज के दिन आप फील कर सकते हो। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कई स्ट्रेस या फिर टेंशन आप पर चल रहे थे, आपके मन में चल रहे थे, वो भी आज के दिन काफ़ी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। घर के जो लोग हैं उनके साथ आने वाले दो से तीन दिनों में कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, जिसकी वजह से आपकी जो मनस्थिति है वो काफ़ी अच्छी और पॉजिटिव देखी जाएगी। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके दशम भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके पिछले कई दिनों से स्ट्रेस थोड़ा चल रहा था, आप जो निर्णय ले रहे थे वो सही नहीं आ रहे थे, स्ट्रेस ज़्यादा बन रहा था और आप खुद पर ही आपके मन में कई सारे प्रश्न चिन्ह थे, तो आज के दिन उसके कई सारे उत्तर आपको मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी और महत्वपूर्ण बात होगी। आज के दिन भाग्य का साथ मिलना यह बात आपके साथ हो सकती है। खास करके आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में आप आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ अच्छे इजी लाभ आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके भाग्य भाव का जो बुध है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप जॉबलेस हो तो आज के दिन आपको जॉब वगैरह मिलने की संभावना काफी अच्छी बनती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वह काफी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार स्वास्थ्य के बारे में जो भी छोटी मोटी चिंताएं थी उसमें से भी कुछ ना कोई ना कोई सोल्यूशन आपको जरूर मिलेगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ जो तने हुए आपके रिश्ते हैं वो भी काफी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे, जो कि काफी अच्छी बात होगी। उसी प्रकार जो भी स्ट्रेस या फिर टेंशन आप पर बना हुआ था तो आज के दिन काफी हद तक नॉर्मल होते हुए नजर आएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके अष्टम भाव का जो बुध है वह लाभ योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। कई दिनों बाद आज के दिन आप थोड़ा सा अच्छा महसूस करो-, करोगे। कुछ अच्छी बातें, कुछ शुभ जो शुभ, शुभ फलदायी जो बातें हैं वो आपके साथ हो सकती है, खास करके रिलेशनशिप के मामले में। आपने देखा होगा कि आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति है या फिर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों बातों को लेकर कई दिनों से प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो रहे थे, तो आज के दिन उसमें से आप निजात पा सकते हैं। खास करके आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आप आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो कुल मिला के आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। इजी मनी जिसे हम कहते हैं, उस प्रकार के कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफी अच्छी बनती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि।
वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के षष्ठ भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके जो भी स्ट्रेस बना हुआ था आप में और आपके घर के जो लोग हैं उनमें, वो आज के दिन कई मायनों में नॉर्मल होता हुआ नजर आएगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। आज के दिन आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें हो सकती है, या फिर कार्य क्षेत्र के बारे में अगर कोई प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन आपके मन में चल रहे थे किसी भी प्रकार से हो, तो आ, उसमें से आज के दिन आपको कुछ अच्छे सॉल्यूशंस वगैरह नजर आएंगे जो कि फ्यूचर लाइफ के लिए आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके षष्ठ भाव का जो बुध है वह लाभ योग करने जा रहा है। दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। पिछले कई दिनों से आप में और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनमें छोटी मोटी बातों के लेकर जो खींचा तानी चल रही थी वो आज के दिन कई मायनों में नॉर्मल हो जाएगी, जिसकी वजह से आपका जो मूड है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। अगर आप किसके रिलेशनशिप में हैं उनके साथ भी आज आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इस वजह से आपका जो मूड है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन महत्वपूर्ण डिसीजन आप ले सकते हो। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके पंचम भाव का जो बुध है वह लाभ योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है काफी अच्छा और महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह आपको मिलने की संभावना काफी अच्छी बनती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी जो हारमोनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। सबसे महत्वपूर्ण बात, आज का जो दिन है आपके लिए थोड़ा लकी डे भी साबित हो सकता है। अगर आप जॉबलेस हैं या फिर अगर आप आपका जो भी बिजनेस है उसके संदर्भ में कुछ नई बात करना चाहते हो या फिर नए कुछ बदलाव करना चाहते हो तो आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आज के दिन आपको कुछ अच्छी मदद वगैरह मिल सकती है, कुछ अच्छे सलाह भी मिल सकती है। कुल मिला के देखा जाए तो थोड़ा सा आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ या फिर पैसे के मामले में जो भी किल्लत आ रही थी आज के दिन आपको इसमें काफ़ी निजात आप पाओगे। कुछ अच्छी बातें आज के दिन हो सकती है। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ आपके द्वितीय भाव का जो शुक्र है वह भी लाभ योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका आज आपका जो मूड है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। एनर्जी लेवल आप में काफी अच्छी देखी जाएगी। जो भी आ, काम करोगे उसमें सफलता भी अच्छी तरह से देखी जाएगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ जो भी रिलेशनशिप में जो भी तनाव आया था वो आज के दिन काफी मायनों में नॉर्मल होता हुआ नजर आएगा। आप दोनों में जो हार्मनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। पैसे के मामलात में भी कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफी अच्छी बनती है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी आज के दिन काफी अच्छी बन रही है। लकी डे है आज के लिए, आज का जो दिन है आपके लिए। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड अगर आपको डॉक्यूमेंटेशन के बारे में अगर कोई काम करना है, कोई कमिटमेंट प्रॉमिसेस करने हैं, आज के दिन आप कर सकते हो। कुछ अच्छे नतीजे आज के दिन आपको मिल सकते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित शुक्र के साथ आपके तृतीय भाव का जो बुध है वह लाभ योग करने जा रहा है। आज के दिन आप पूरी तरह से आराम करना पसंद करोगे, घर पर रहना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपके जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। पिछले कई दिनों से थोड़ा स्ट्रेस टेंशन आप पर बना हुआ था जो कि पैसे के मामला में थोड़ा बहुत था, वो आज के दिन पूरी तरह से नॉर्मल होता हुआ नजर आएगा। जो भी अड़चन आपको पैसे के मामले में थी वो आज के दिन पूरी तरह से नॉर्मल होते हुए नजर आएगी। पैसे के मामला में जो भी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है वो कई महीनों में नॉर्मल हो जाएंगे, जिसकी वजह से आपका जो मूड है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा।
आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है आने वाले दो से तीन दिनों में। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 6 मई 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।